हेलो एब्रिवार माइसेल्फ अमीद दास आप सभीकों पता होगा वीवो ने नया फोन लॉंच किया है जो की X50 and X50 Pro X50 series बोल के आते हैं तो मेरे पास फिलल आगया है वीवो का प्रूब देख सकते है X50 Pro जो मेरे पास Pro version available है इसमें lots of features यह गया है देटुडेट की लाइब के हिसाब से आप उसकर सकते हैं और नया कुछ innovation किया गया है इस फोन में जो कि आप लोगों में unboxing की तुरू आज दिखाना चाहूंगा इस फोन में और क्या-क्या एबल एबल है सबसे पहले unboxing करने से पहले मैं आप सबको दिखाना चाहता हूं इस फोन में हाइलेट किया हुगा एक्स पेटन जो आप लोग देख सकते हैं काफी करीब से और सातों साथ यहां पर छोटा सा ब्रेंडिंग किया हुगा भीव का 5G का जो कि काफी future phone माना गया इस फोन को सबसे अच्छा बात है हम लोग इंडियन लोगों के लिए काफी pride moment होगा यह कि भीवो ने आपका making इंडिया लोगों से यह phone launch किया गया है तो चलिए आए शुरू करते हैं देखते हैं इस phone में और क्या facilities एवलेबल है और क्या-क्या features एवलेबल है आइए देखते हैं सब्सक्राइब है विवो एक्सिप्टी प्रो ओ माइगोड इस जस्ट एमेजिंग अविजिंग लोग अभी इसको अन करते हैं तब तक बूटन के बाद देख लेते हैं box content क्या क्या है इसको अभी साइब में रखते हैं यह हो गया वीवो का earphone 3.5 mm jack वाला earphone यह हो गया भी सिलिकन कवर काफी प्रिमियम लग रहा है फोन को भी प्रटेक्ट करेगा यह हो गया पेपर ग्राइड वगरा जो कि आप इसमें देख सकते हैं और इसमें सिम टूल इजेक्टर भी दिया हुआ है यह होगी यूवी टाइप सी केबल 33 वाट का फ्लेश चार्ज याग काफी चार्ज कर लेगा इस फोन को अभी बोक्स कॉंटेंट को स्ट्राइड करते हैं अभी फिलाल भूर हो गया अभी देखते हैं प्न में क्या आता है बात करते इस फोन के एक्स्ट्रीम बिजार्ण की हें काफी खुदसरत फोन बनाया है वीवो ने सबसे पहले बात करते हैं ड 50 pro में यूज़ किया है जिसकी वज़े से जब भी आप इस फोन को अपने हाथों पे लोगे एक स्मूथ एन विल्विटिक टच करवाऊ और साथ बात करते हैं इसका अगर फोन डिस्प्ले की जो की 6.56 इंच का E3 Super AMOLED डिस्प्ले यूज़ किया गया है जो की 3D Ultra O का विस्किन बोला जाता है और साइड में अगर देखते हैं तो 55 डिवी तक करव डिस्प्ले है अगर बात करते हैं बेजल की काफी नेरो बेजल दिया गया है इसने ये था फोन का ओवरेल लुक्स के बारे में अभी जो इ जो की gimbal camera system के साथ आता है जो की इसमें sensor यूज़ कर गया है sony imx598 जो इसका aperture आता है 1.6 aperture के साथ आता है और second camera की बात करते हैं जो आता है आपका 13MP portrait lens के साथ ए portrait mode के लिए है अब बात करते हैं 3rd camera 8MP जो एक multi lens का का काम करेगा जहां आप 120 degree तक wide angle photo ले सकते हो 2.5 cm का macro mode ले सक camera जो आता है वो 8MP periscope के साथ आता है जिसमें आप कीच सेकते हैं 5x optical zoom and 60x hyper zoom के साथ आता है इस camera setup के अलावा हमें और कुछ exciting features मिलते हैं जैसे कि होगया super night mode 3.0 extreme night vision astro mode style night filters night portrait AI super moon shadow removal ऐसे और भी मैंने photo click किया है आप लोग स्क्रीन में देख सकते हैं जो मैंने macro shots लिये हैं यहां macro shots यहां night mode जूम करके भी देख सकते हैं काफी clear detailing आ रहा है रात को भी extreme night mode में साथो साथ मैंने ultra wide angle click भी किया है वो भी देख सकते है ultra wide angle में photos काफी clear भी आ रहा है और साथो साथ मैंने style night filters भी यूज किया है इसमें देखने में काफी खुबसरत लग रहा है और यह मैंने portrait लिया है portrait mode में काफी impressive looks आ रहा है जो कि detailing काफी अच्छा है portrait mode में आप जूम करके भी देख सकते हैं साथो साथ मैंने लिया जो कि gimbal camera system है उसके थो भी मैंने एक video लिया काफी खुबसरत वीडियो रहा है काफी stable भी है काफी आतों घीवो ने काफी gimbal setup से बहुत ही बैतरी इस्टेबल कि वीडियो काफी smooth है stable है अब बहुत ही दिखने में काफी खुबसरत है चलिए अभी बात करते ही इसी phone के अगर phone camera की जो आता है 32 megapixel के साथ with aura light screen and super night selfie के साथ दिखने में काफी looks भी बहुत अच्छा लग रहा है पता नहीं चल रहा है screen के अंदर जो camera है आतों साथ इस phone से मैंन सेंपल शोट्स क्लिक किया हो है आप लोग देख सकते हैं काफी clear और काफी detailing है जो की बहुत अच्छा दिखाती है बात करते हैं इसी phone की extreme performance की जो आता है Qualcomm Snapdragon 765G के साथ plus इसमें 7 nanometer technology chipset लगाया गया है इसके वज़े से अब देख सकते हैं multi-tasking बहुत फास्ट होगा कोई भी एप से अगर हम लोग run कर रहे हैं बहुत ही फास्ट response कर रहा है open and close काफी अच्छी तरगा से response कर रहा है और साथो साथ अगर अगर अप gaming करते हैं तो gaming के लिए Adreno 620 graphics यूज के आगा है आपको काफी बैतरी इन experience मिलेगा gaming के लिए अब बात करते हैं इसी phone के अगर रैम डॉ इसका चार्जिंग टेकनोलीजी है 33W फ्लेश चार्ज 2.0 के साथ आ रहे हैं सबसी अच्छी बात है इस phone में आ रहा है USB Type-C जो कि आपको काफी चार्ज करके देगा यह था Vivo X50 Pro का unboxing इसके अलावर भी lots of features इसमें available है जो आप नियरेस Vivo dealer यह आपकी इस्टोर में जाके देख सकते हैं आप अगर भर बेटे phone परस्टेस करना चाते हैं तो डी डॉर लीगो डॉर फोन स्लेश ब्येशन में जाके आपका पर्सेनल डीटेल्स बगर उपिलाव करके जो जो आपका requirement है उसको भिलाव कर दीजे हम लोग का executive आपका धर में जाके फुली safety के साथ भर में पूप